Atique Ahmed को मारने वाले तीनों शूटर्स इस समय पुलिस रिमांड में हैं। पुलिस लगातार उनसे पूछताछ कर मामले की गुत्थी को सुलझाने में लगी हुई है। इसी कड़ी में खबर आई थी कि Atique की हत्या को लेकर आतंकी संगठन अलकायदा ने भारत को धमकी देते हुए Atique को मारने वाले शूटर्स से बदला लेने का ऐलान किया था। इसके बाद से ही यूपी पुलिस में हड़कंप मचा हुआ है। यूपी पुलिस तीनों शूटर्स को प्रयागराज जेल से शिफ्ट करने की योजना बना रही है। हमारी ये खास रिपोर्ट देखिए।
माफिया Atique और अशरफ की हत्याकांड के आरोपी तीनों शूटर्स की पुलिस कस्टडी रिमांड आज पूरी हो गई, जिसके बाद उन्हें प्रयागराज की पुलिस लाइन से प्रतापगढ़ जेल भेज दिया गया है और प्रतापगढ़ जेल में उनको दाखिल भी कर दिया गया है। लेकिन बेहद गोपनीय तरीके से तीनों शूटर्स को पुलिस लाइन से निकाला गया और सामने के गेट पर मीडिया इंतजार कर रही थी, लेकिन उन्हें पीछे के किसी गेट से ले जाया गया और उसके बाद प्रतापगढ़ जेल में दाखिल कर दिया है। तो 15 अप्रैल को जिस तरह से Atique और अशरफ की हत्या हुई थी, उसके बाद तीन शूटर्स लवलेश, सनी और अरुण मौर्य ने अपने आप को पुलिस के हवाले किया था, जिसके बाद पुलिस ने सीजीएम कोर्ट से तीनों शूटर्स की रिमांड ली थी। लेकिन जिस तरह से अलकायदा ने धमकी दी थी इस मामले में Atique और अशरफ की हत्या का बदला लिया जाएगा, उसके बाद से पुलिस बेहद सतर्क है। और जिस तरह से हमने देखा था कचहरी में पेशी के समय जिस तरह से भारी संख्या में हथियारबंद फोर्स वहां पर मौजूद थी और जिस तरह से उनको वहां से निकाला गया था, उसके बाद से लगातार उनकी सुरक्षा को लेकर पुलिस बेहद सतर्क रही। और आज उसका एक और, आ, मिसाल देखने को मिली जब पुलिस ने उनको बिना बताए, बिना मीडिया की जानकारी में पीछे गेट से निकाल करके ले जा करके प्रतापगढ़ जेल में दाखिल कर दिया। अब देखना ये होगा कि इन शूटर्स से पूछताछ में जो एसआईटी है और पुलिस है उसने क्या हासिल किया है, क्या वाकई जो इस पूरे मामले की जो तस्वीर अभी तक सामने आई थी, जो कहानी शूटर्स ने सुनाई थी, उसके अलावा भी कुछ नए तथ्य निकल करके सामने आए हैं। और जैसा कि शूटर्स ने बताया था कि उन्होंने फेमस होने के लिए और माफिया अपराध की अपराध जगत में अपना नाम पैदा करने के लिए दोनों माफिया ब्रदर्स की हत्या की थी। लेकिन जिस तरह से असद के ग्रुप में एक शूटर अरुण मौर्य शामिल था और जिस तरह से गुड्डू मुस्लिम की भूमिका, संदिग्ध भूमिका इस पूरे मामले में सामने आ रही है, उसके बाद इस, इस मामले से जुड़े तमाम और पहलू सामने आए हैं। अब देखना ये होगा कि इस चार दिनों की रिमांड के दौरान पुलिस इस मामले की तह तक पहुंच पाई है या नहीं, कि ये शूटर्स वाकई जो कहानी सुना रहे थे वो सच है या फिर Atique और अशरफ की हत्या के पीछे किसी दूसरे माफिया का हाथ है, या फिर गुड्डू मुस्लिम की जो भूमिका आई है उसमें क्या भूमिका हो सकती है, क्या किसी सफ़ेद पोश ने Atique और अशरफ को ठिकाने लगाया। ये पुलिस ने अपनी जो जांच पूरी करेंगे पुलिस अधिकारी, उसके बाद ही इस बात का खुलासा हो पाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट विवेक श्रीवास्तव के साथ Manvendra Pratap Singh, news state, Uttar Pradesh.
खबर की माने तो तीनों ही शूटर्स को प्रतापगढ़ जेल में कड़ी सुरक्षा के बीच रखा जाएगा। घटना से जुड़े तमाम ऐसे पहलू थे जो इस हत्याकांड के पीछे किसी गहरी साजिश की ओर इशारा कर रहे थे। शूटर्स की चार दिन की कस्टडी रिमांड आज शाम पांच बजे पूरी हो रही थी, लेकिन दिन के एक बजे के आसपास ही शूटर्स को प्रयागराज से निकालकर प्रतापगढ़ जेल ले जाकर दाखिल किया गया है। Bureau report, news nation.